हेलो एवरीवन, AMU 2022 की फिजिकल रिपोर्टिंग की डेट आ गई है स्टूडेंट। तो जितने भी स्टूडेंट इस सेशन में यानी कि 2022 में इनरोल्ड हुए हैं, न्यू एडमिशन जितने भी लोगों का हुआ है, उन लोगों को फिजिकल रिपोर्टिंग करनी है। कहाँ पे फिजिकल रिपोर्टिंग करनी होगी, किस डेट में फिजिकल रिपोर्टिंग करनी है और कौन-कौन से डॉक्यूमेंट्स ले जाने हैं, आज के इस वीडियो में बात करेंगे। तो सारे लोग इस वीडियो को लास्ट तक देखें और जो भी फिजिकल रिपोर्टिंग करनी है ये सारे लोगों के लिए, जितने भी लोग एएमयू में एडमिशन लिए हैं 2022 में। तो जो भी स्टूडेंट चैनल पर नए हों वो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और इस वीडियो को भी लाइक कर लें। स्टूडेंट सबसे पहले आप देख सकते हैं यहाँ पे नोटिस क्लियरली लिखा हुआ है, notice regarding physical verification of documents for newly admitted students of the session 2022-23। ठीक है स्टूडेंट, इसमें आप क्लियरली देख सकते हैं कौन-कौन से डॉक्यूमेंट्स आपको ले जाने हैं। सबसे पहले डेट के बारे में बात कर लेते हैं। डेट आप देख सकते हैं 30 नवंबर 2022 को, और कहाँ पे जाना है इसके बारे में भी क्लियरली लिखा हुआ है, यहाँ पे आप देख सकते हैं। और चेयरमैन, डीन, प्रिंसिपल या डायरेक्टर या कोऑर्डिनेटर, यानी कि आपको पता चल जाएगा जिस भी कोर्स के हैं वहाँ के अगर आप चेयरमैन ऑफिस या फिर डीन ऑफिस में जाएंगे आपको पता चल जाएगा कि आपका फिजिकल डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन कहाँ पे होगा। ठीक है स्टूडेंट्स, और आपको 30 नवंबर में जाना है सारे लोगों को, जितने भी लोगों को नया एडमिशन मिला है 2022 में एएमयू में। ठीक है, और डॉक्यूमेंट्स आपको कौन-कौन से ले जाने हैं इसके बारे में बात कर लेते हैं। तो सबसे पहले आपको मार्कशीट ले जानी है, सारे क्वालिफाइंग जितने भी, अगर आप फॉर एग्जांपल एमए या एमएससी में है तो आपको बीए, बीएससी ये सारे कोर्सेज का आपको मार्कशीट ले जाना होगा। ठीक है, अगर आप बीटेक में आए हैं तो आपको ट्वेल्थ, टेंथ इन सब का मार्कशीट ले जाना होगा। ठीक है, तो सारे क्वालिफाइंग एग्जामिनेशन का मार्कशीट आपको ले जाना होगा, ओरिजिनल भी ले जाना है। ठीक है, ओरिजिनल भी, और आप देख सकते हैं 4 सेल्फ अटेस्टेड यानी कि 4 फोटोकॉपीज भी ले जानी है मार्कशीट की, सारे मार्कशीट की। उसके बाद आप यहाँ पे देख सकते हैं ट्रांसफर स्लैश माइग्रेशन, यानी कि चाहे ट्रांसफर हो या फिर माइग्रेशन हो, दोनों में से कोई एक। And character certificate from the institution last attended if not enrolled at AMU, यानी कि जो इंटरनल स्टूडेंट है उनको ट्रांसफर या माइग्रेशन सर्टिफिकेट नहीं ले जाना है, लेकिन जो एएमयू के बाहर से जो एक्सटर्नल स्टूडेंट आ रहे हैं उनको ट्रांसफर या माइग्रेशन दोनों में से कोई एक सर्टिफिकेट ले जाना होगा। ठीक है, फिजिकल रिपोर्टिंग के टाइम। उसके बाद स्टूडेंट आप देख सकते हैं हाई स्कूल सर्टिफिकेट, यानी कि हाई स्कूल का सर्टिफिकेट आपको ले जाना है। ठीक है, उसके बाद 5 फोटोज ले जाना है, और यहाँ पे आप देख सकते हैं क्लियरली लिखा हुआ है two point five into three recent front facing colour photographs in white background, यानी कि कलर फोटोग्राफ होना चाहिए और व्हाइट बैकग्राउंड में। ठीक है, और उसका साइज जो है two point five into three होना चाहिए, 5 फोटो आपको ले जाना है। ठीक है स्टूडेंट, उसके बाद आप देख सकते हैं नेक्स्ट है documents in support of special categories, यानी कि अगर आप सी ए, सी और या फिर O B C, S C, S T कोई भी अगर आपने स्पेशल कैटेगरी लगाई थी तो वो आपको ले जाना होगा। ठीक है, उसके बाद स्टूडेंट आप यहाँ पे देख सकते हैं leave sanction slash relieving order from the employee for the entire duration of the course if employed. ठीक है, तो ये आप समझ सकते हैं अगर कोई एम्प्लॉयड है उनके लिए है। ठीक है, सारे लोगों के लिए नहीं है। उसके बाद स्टूडेंट सेवन्थ है, और सेवन्थ आप देख सकते हैं नेम रिमूवल सर्टिफिकेट, यानी कि फॉर एग्जांपल कोई स्टूडेंट इस साल बीटेक में एडमिशन लिया है और वो पिछले साल बीएससी में एडमिशन ले लिया था। ठीक है, तो जाहिर सी बात है उनको वहां से एडमिशन कैंसिल करवाना होगा, तो वहां से नेम रिमूवल लेकर के आना होगा। ठीक है, और जो एडमिशन नहीं कैंसिल करवाना उनके लिए सेवन्थ पॉइंट नहीं है। ठीक है, सिक्स पॉइंट भी उनके लिए नहीं है।
8.2 अंडरटेकिंग ऑन प्लेन पेपर, ठीक है। तो ये जो अंडरटेकिंग है इसका फॉर्मेट जो है यहाँ पे दिया हुआ है गाइड में, मैं दिखा देता हूँ, ठीक है। इस गाइड का पीडी, इस गाइड के पीडीएफ का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप जाकर के देख सकते हैं, ठीक है। और ये जो है ये स्टूडेंट की तरफ से अंडरटेकिंग बाय द स्टूडेंट, इसका आप क्या कर सकते हैं कि इसका प्रिंट आउट निकाल सकते हैं, ठीक है। प्रिंट आउट निकाल करके आपको साइन करना होगा, ठीक है, और लिखना होगा। ये पेरेंट या गार्जियन की तरफ से, ठीक है। तो ये दोनों आपको ले जाना होगा, ठीक है। ये सारे डॉक्यूमेंट्स हैं जो आपको ले जाने हैं 30 नवंबर को 2022, ठीक है। आपको प्रिंसिपल ऑफिस या डीन ऑफिस में जाकर के पता करने, पता कर लेना है कि कहाँ पे फिजिकल रिपोर्टिंग होगी, ठीक है। बीटेक के लिए आप डीन ऑफिस जा सकते हैं, यानी कि मेन बिल्डिंग जो है, ठीक है। तो ठीक है, और बाकी कोर्सेज का जितने भी कोर्सेज हैं सारे लोगों का फिजिकल रिपोर्टिंग है। तो जो भी स्टूडेंट, अ, अभी तक चैनल पे नए हैं वो लोग चैनल को भी सब्सक्राइब करके रखें और इस वीडियो को लाइक कर लें। Okay, thank you.